आज मैं आपको एक नया टॉपिक बताने जा रहा हूं अपने इस चैनल के माध्यम से। मैं निर्मल कुमार सिन्हा, केमिस्ट्री के न्यू टॉपिक chemical equations. इस टॉपिक में मैं आपको केमिस्ट्री के इक्वेशन को बैलेंस करने का तरीका बताऊंगा और कैसे इसे आसानी से बैलेंस किया जा सकता है। क्योंकि ये केमिस्ट्री के किसी भी टॉपिक पढ़ने के पहले बेस माना जाता है, फाउंडेशन माना जाता है। जब तक हम लोग इसे क्लियर नहीं कर लेंगे, समझ नहीं लेंगे, तब तक आगे की केमिस्ट्री हमें आसान नहीं लगती है। तो देखते हैं chemical equations के बारे में। इसके लिए मैं एक एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझाना चाहता हूँ कि chemical equations कैसे लिखा जाता है और कैसे क्या तरीका है। If magnesium ribbon burn in oxygen, in presence of oxygen, oxygen, it will convert, it will convert, converted into magnesium oxides. अब मैं देख रहा हूं कि आपने मैग्नीशियम का नाम सुना होगा, मेटल का। बेसिकली वो रिबन फॉर्म में लेबोरेटरी में होता है, केमिस्ट्री के लेबोरेटरी में, जिसे हम बर्न करके देख सकते हैं कि मैग्नीशियम बढ़ने के बाद, बर्न करने के बाद वो एक नया प्रोडक्ट बनता है एस के फॉर्म में, राख के फॉर्म में, जो वाइट पाउडर होता है। तो मैंने देखा कि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में मैग्नीशियम मेटल को जलाने के बाद एक नया प्रोडक्ट बना मैग्नीशियम ऑक्साइड। इसे मैंने सेंटेंस के फॉर्म में लिख दिया हूं, if magnesium ribbon burnt in presence of oxygen it will converted into magnesium oxides. तो ये जो केमिस्ट्री का लैंग्वेज है इसे मैंने सेंटेंस के रूप में दिखाया। तो इसे सेंटेंस chemical equation सेंटेंस के फॉर्म में कह सकते हैं। सेंटेंस, ये सेंटेंस के फॉर्म में chemical equation है। इस प्रकार के सेंटेंस के फॉर्म में chemical equation थोड़ा लंबा हो जाता है, लेंदी हो जाता है, इसे प्रिसाइज करने की जरूरत है। मीन शॉर्ट शॉर्ट करने की जरूरत है जिसे हम केमिस्ट्री के लैंग्वेज में इसे आसानी से समझ सकें। तो अब मैं इसको चेंज करने जा रहा हूं कि इसे मैं और कैसे शॉर्ट कर सकता हूं। जैसे मैंने लिखा मैग्नीशियम रिबन ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जलाने जा रहा हूं, तो अब मैं इसको थोड़ा और शॉर्ट शॉर्ट कर रहा हूं। Magnesium plus oxygen magnesium oxides. अब इसे ध्यान से देखिए, इस सेंटेंस के फॉर्म को मैंने थोड़ा प्रिसाइज करके इस प्रकार से लिख दिया है, magnesium plus oxygen arrow magnesium oxides. Arrow ये डिसाइड करता है कि डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन किस साइड हो रहा है, डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन को ये डिपिक्ट करता है, डिनोट करता है। तो अब इस सेंटेंस के फॉर्म को मैंने थोड़ा छोटा किया है और इस प्रकार से लिखा है, और इस प्रकार के इक्वेशंस को हम बोल सकते हैं वर्ड इक्वेशन। अब ये वर्ड में हो गया।
तो मैंने इस सेंटेंस को थोड़ा छोटा कर दिया, जिसे वर्ड में बदल दिया, और इस वर्ड में बदलने के बाद अब इसे मुझे और भी थोड़ा प्रिसाइज करना है, केमिस्ट्री के लैंग्वेज में लिखना है, सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन देना है। तो उस सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन के माध्यम से इसे मैं फिर से कन्वर्ट करने जा रहा हूँ। सबसे पहले हमने देख लिया सेंटेंस में किस प्रकार से लिखा जाता है, उसे वर्ड में किस प्रकार कन्वर्ट किया जाता है और वर्ड को chemical equation के फॉर्म में कैसे लिखना है। तो इसके लिए गाइज आपको सारे एलिमेंट्स के सिंबल्स वगैरह प्रैक्टिस अच्छे से कर लेने होंगे, जिससे कि केमिकल इक्वेशंस लिखने में आसान हो और समझने में भी आसान हो। अगर आपको केमिस्ट्री में सिंबल्स नहीं आ रहे हैं तो फिर ये थोड़ा सा प्रॉब्लम कर सकता है, इसलिए अच्छे से क्लास नाइन्थ में ही बताया गया है, CBSE के क्लास नाइन्थ सिलेबस में ये बताया गया एलिमेंट्स के बारे में। उन एलिमेंट्स को अच्छे से याद कर लें, जिससे टेंथ में ये टॉपिक समझने में किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। इस मैग्नीशियम को अब मैं सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन देने जा रहा हूं। मैग्नीशियम का जो सिंबल होता है एम जी, ऑक्सीजन का ओ टू, फिर से मैंने एरो लगा दिया और मैग्नीशियम ऑक्साइड को भी सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन दे दिया। अब ये जो इक्वेशन बना हमारा, ये प्योर केमिकल फॉर्म में आ गया है। ये केमिकल फॉर्मूला के फॉर्म में ये इक्वेशन आ गया है, जिसमें मैंने मैग्नीशियम को एम जी, ऑक्सीजन के लिए ओ टू लगाया और मैग्नीशियम ऑक्साइड के लिए एम जी ओ रखा। तो इस प्रकार के अब जो इक्वेशन कहलाएंगे वो उनको हम लोग skeletal chemical equation के नाम से जानते हैं। ऑल्दो ये chemical equation पूरी तरह से बैलेंस नहीं है, ये अनबैलेंस chemical equation है, फिर भी इस फॉर्म के केमिकल इक्वेशंस लिखने के तरीकों को स्केलेटल फॉर्म बोलते हैं। skeletal equation, skeletal equation से मतलब ये ढांचा तैयार हो गया है। इस सेंटेंस को मैंने वर्ड में कन्वर्ट कर दिया। अब ये जो वर्ड इक्वेशन है, इस वर्ड इक्वेशन में इस साइड जो है हमारा हैंड के left hand side L H S और एरो के बाद वाला आर एच एस कहलाता है। लेफ्ट हैंड साइड, हमारा जो लेफ्ट हैंड है उसके साइड में जो ये लिखा हुआ है इसे हम लेफ्ट हैंड साइड बोलते हैं, एल एच एस, और वो नेक्स्ट एरो के बाद आर एच एस है। ठीक है, यहां तक हम लोग समझ गए। ये जो एरो के जस्ट पहले लिखा गया है इसे हम लोग रिएक्टेंट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रिएक्टेंट्स। रिएक्टेंट जो रिएक्शन करने जा रहे हैं, और जो ये फॉर्म हुआ इसे हम लोग प्रोडक्ट बोलते हैं, प्रोडक्ट। तो एरो के लेफ्ट हैंड साइड रिएक्टेंट है और एरो के राइट हैंड साइड में प्रोडक्ट है। तो मैंने सेंटेंस को कन्वर्ट कर दिया वर्ड इक्वेशन में, और ये magnesium plus oxygen, plus means combined हो रहा है मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करने जा रहा है, और जो एरो है डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन को बता रहा है। एरो क्या बताता है? Direction of reactions. अगर जब भी एरो के बारे में किसी को बताना हो तो आप बताइएगा डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन की इस डायरेक्शन में हो रहा है, ना कि वो एल एच एस डायरेक्शन में हो रहा है, बल्कि ये रिएक्शन आर एच एस direction में हो रहा है। तो एक नया प्रोडक्ट बना Magnesium oxides. तो ऐसे फॉर्म के में जो मैंने लिखा हूं इस इक्वेशन को वर्ड इक्वेशन बोलते हैं। इसके पहले ये थोड़ा और लंबा लेंदी फॉर्म में था, लॉन्ग फॉर्म में था, उसे हम क्या कहते हैं, sentence, equation in sentence. But ये जो है नेक्स्ट वर्ड इक्वेशन है, इक्वेशन इन वर्ड्स। ठीक है, अब इससे भी केमिस्ट्री के स्टूडेंट्स को अगर आगे बढ़ना है केमिस्ट्री में तो फिर हमको इसको और भी थोड़ा क्लियर कट मार्क्स में लिखना होगा, क्लियर कट लैंग्वेज में लिखना होगा, केमिस्ट्री का लैंग्वेज, केमिस्ट्री के फॉर्मूला में, क्योंकि इस तरह के इक्वेशंस में लिखने पर हमें बैलेंस करने में या आ, कुछ और भी अगर हमें करना है इसमें जो हम एरो के ऊपर डालते हैं कि किस टेम्परेचर पर ये रिएक्शन हो रहा है, किस कैटलिस्ट में प्रेजेंट, किस कैटलिस्ट के प्रेजेंस में ये रिएक्शन हो रहा है, तो थोड़ा सा दिक्कत आएगी। तो इसलिए मैं इसे और भी प्रिसाइज करने जा रहा हूँ। ये वर्ड इक्वेशन जो है, वर्ड इक्वेशंस का अगर हम थोड़ा और शॉर्ट फॉर्म, प्रिसाइज फॉर्म में लिखें तो सबसे पहले हमें केमिस्ट्री का एलिमेंट्स के सिंबल आनी चाहिए, जो हम लोग क्लास नाइन में पढ़ते हैं कि केमिस्ट्री में प्रत्येक एलिमेंट के एक सिंबल दिए गए हैं, उस सिंबॉलिक फॉर्म में मैं रिप्रेजेंट करने जा रहा हूं। तो सेंटेंस, वर्ड और नेक्स्ट इक्वेशन जो मैं लिखने जा रहा हूं उसे आप देखिए। अब मैं सेंटेंस को इरेज कर दिया। अब जो वर्ड इक्वेशन है उसका मैं सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन, उसको सिंबल में किस प्रकार से केमिस्ट्री के लैंग्वेज में लिखा जाता है उसे मैं बताने जा रहा हूं। ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब हमें वर्ड इक्वेशंस को सिंबॉलिक फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है तो ये हमें प्रत्येक एलिमेंट्स के सिंबल को लर्न करना होगा, अच्छे से प्रैक्टिस करना होगा, क्योंकि अगर हमारे हमारे हमें इस तरह के सिंबल नहीं मालूम है तो हम इसे वर्ड को सिंबॉलिक फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले हमें एलिमेंट्स का नाम और उसका सिंबल याद करना पड़ता है। तो मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ, मैग्नीशियम का जो सिंबल है वो है एम जी। क्या है? एम जी। मैंने मैग्नीशियम के लिए क्या दिया? एम जी। एम जी यहां पर यह बता रहा है कि ये सिंबॉलिक फॉर्म है मैग्नीशियम का, कैपिटल एम और स्मॉल जी, जिसे हम लोग मैग्नीशियम का सिंबॉलिक फॉर्म बोलते हैं। अब बीच में प्लस है, मैंने प्लस लगा दिया, प्लस का साइन भी मैंने दे दिया। अब प्लस के बाद ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन का भी मैं साइन दे रहा हूं, ये रहा ऑक्सीजन। इसके बाद हमारा एरो दिया हुआ है तो एरो का मैं रिप्रेजेंट करने जा रहा हूं, ये रहा एरो। यहां पर देख रहे हैं मैग्नीशियम के लिए एम जी दिया हूं, ऑक्सीजन के लिए ओ टू दिया हूं, और ये जो मैग्नीशियम ऑक्साइड्स वर्ड में लिखा हुआ इसका भी मैं फॉर्मूला लिखने जा रहा हूं, जिसका फॉर्मूला होता है एम जी ओ। ठीक है, तो मैंने क्या क्या लिखा? मैग्नीशियम लिखा, एम जी, उसके बाद मैंने क्या लिखा? ऑक्सीजन, और एरो देकर मैंने ये बताया कि ये मैग्नीशियम ऑक्साइड फॉर्म हो गया। तो ये हमारा रिएक्टेंट्स है, ये प्रोडक्ट है, इसे समझ गए होंगे कि लेफ्ट हैंड साइड में हमारा रिएक्टेंट होता है। इस chemical equation को जो लेफ्ट हैंड साइड में लिखा रहता है रिएक्टेंट्स के नाम से जाना जाता है, और जबकि ये प्रोडक्ट है।
अब ये वर्ड इक्वेशंस सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन में आ गया। इसका सिंबल मैंने रिप्रेजेंट कर दिया सिंबल के माध्यम से, और ये थोड़ा सा इससे और प्रिसाइज हो गया। जब मैंने पहला वर्ड लिखा था सेंटेंस में इक्वेशन को तो बहुत लेंदी फॉर्म में था, उसको मैंने प्रिसाइज किया तो वर्ड फॉर्म में लाया, और ये जो फॉर्म है इस फॉर्म को हम लोग और भी प्रिसाइज कर दिए हैं। हम लोगों ने देखा कि और भी प्रिसाइज हो गया है। तो अब इसे मैं देखना चाहता हूं कि ये जो रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट के साइड में जो लेफ्ट हैंड साइड में एलिमेंट्स है प्रेजेंट मैग्नीशियम एंड ऑक्सीजन, जबकि राइट हैंड साइड में मैग्नीशियम ऑक्साइड्स है। तो सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो रिएक्शन है ये अन, एक अनबैलेंस रिएक्शन है जो पूरी तरह से बैलेंस नहीं है। बैलेंस आप समझते होंगे, जैसे हम कोई सामान लेने जाते हैं, तराजू पर नापते हैं तो सामान जो बेट रखते हैं, बेट एक साइड बेट होता है, दूसरी साइड सामान होता है। तो दुकानदार क्या करता है, दोनों साइड में इक्वल जब हो जाता है, अगर हमें पाँच सौ ग्राम सामान लेना है हाफ एंड हाफ के जी, तो फिर हाफ के जी वेट भी रखते हैं, और जब दोनों बराबर हो जाता है तो दुकानदार हमें दे देता है, ना ही कम ना ही ज़्यादा। उसी प्रकार यहाँ से समझने का कोशिश करते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड में जो एलिमेंट्स हैं और राइट हैंड में साइड में जो कंपाउंड फॉर्म हुआ है, क्या दोनों में नंबर ऑफ एटम समान है, उनके मास समान है या नहीं है। अगर समान है तो वो बैलेंस chemical equation हो गया, अगर समान नहीं है तो अनबैलेंस हो गया। तो हमें बैलेंस chemical equation लिखना होगा। तो बैलेंस chemical equation लिखने के क्रम में मैं इस इस chemical equation का नाम देने जा रहा हूं। पहले मैंने बताया था सेंटेंस में, वर्ड में, और इसका नाम है skeletal chemical equation. Skeletal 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 chemical equation. आप सभी लोग स्केलेटन से परिचित होंगे बायोलॉजी में। स्केलेटन हमारा कंकाल होता है, अंदर का बॉडी का ढांचा होता है, बोन्स का बना होता है। उसी प्रकार ये अब ये जो इक्वेशन है वो skeletal chemical equation के नाम से जाना जाता है। अब इसमें कमी है तो हम देखते हैं कमी क्या है। लेफ्ट हैंड साइड्स में मैग्नीशियम एक है, राइट हैंड साइड में भी मैग्नीशियम एक है। फिर देखते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड में ऑक्सीजन दो है और राइट हैंड साइड में ऑक्सीजन एक है। तो ये बैलेंस नहीं है, ये unbalance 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 chemical equation कहलाता है। इसे अनबैलेंस chemical equation कहते हैं। तो इस अनबैलेंस chemical equation को हमें बैलेंस करना होगा, क्योंकि एक लॉ हमने पढ़ा है नाइन्थ में, क्लास नाइन्थ में, law of conservation of mass. Law of conservation of mass से आप लोग परिचित होंगे, केमिस्ट्री में ही पढ़ाया जाता है क्लास नाइन में, CBSE सिलेबस हो या ICSE हो। तो law of conservation of mass ये हमें बताता है, law of conservation conservation of mass, law of conservation of mass, इसके बारे में ये बताया जाता है कि मास को ना तो क्रिएट किया जा सकता है ना डिस्ट्रॉयड किया जा सकता है। Mass can neither be created nor destroyed. Mass can mass can neither be created created nor destroyed destroyed in a chemical reaction, in a chemical reactions. ठीक है, law of conservation of mass ये बताता है कि mass can neither be created nor destroyed in a chemical reactions. तो इस लॉ को देखते हुए हमें ये देखना होगा कि लेफ्ट हैंड साइड एरो के जो एलिमेंट्स हैं, एटम हैं, उनके मास और जो प्रोडक्ट में राइट हैंड साइड में जो प्रोडक्ट है, दोनों के मास बराबर होने चाहिए। सिंपली आप ये बोल सकते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड के जो एटम है, नंबर ऑफ एटम, और वो राइट हैंड साइड के नंबर ऑफ एटम के बराबर होना चाहिए। तो इसे हम काउंट करके देखते हैं, तब हमारा ये law of conservation of mass पूरी तरह से करेक्ट हो जाएगा। इस लॉ के अनुसार हमने chemical Reactions को लाना है। देखते हैं, skeletal chemical equation मैंने देखा। अब ये चूंकि अनबैलेंस है, इसको बैलेंस करना हमारा टास्क है। तो स्टूडेंट घबराए नहीं गाइस, इसे आसानी से आप बैलेंस भी कर सकते हैं। और इसे मैं स्टेप वाइज बताने का प्रयास कर रहा हूं कि आपको केमिस्ट्री में chemical equation से संबंधित कोई प्रॉब्लम ना हो और उसे आप आसानी से रिप्रेजेंट कर सकें, लिख सकें, क्योंकि most of the questions asked from chemical equations which have to be balance. So हमको ये ध्यान में रखना है कि पहले सबसे पहले हमें घबराते हुए ना, बल्कि आसानी से कैसे हम उसे लिख सकते हैं, सिंबलिक रिप्रेजेंटेशन कैसे कर सकते हैं, उसे बैलेंस कैसे कर सकते हैं, और कौन सा ऐसा मेथड है जो cls10th में हमें CBSE में जरूरत होता है उसे बैलेंस करने के लिए। तो अब यहाँ पर एक तरफ काउंट कर लेते हैं हम लोग, लेफ्ट हैंड साइड को काउंट कर लेते हैं। देखिए मैं ये टेबल बनाने जा रहा हूँ। इस टेबल में मैं लेफ्ट हैंड साइड साइड इधर राइट हैंड साइड के एलिमेंट को लिखूंगा, इधर लेफ्ट हैंड साइड के एलिमेंट को लिखूंगा। अब आप देखिए कि एरो के लेफ्ट हैंड साइड ये दोनों है, मैग्नीशियम्स कितने हैं उसे मैंने लिख लिया, ऑक्सीजन कितने हैं इसे मैंने लिख लिया, जबकि राइट हैंड साइड में मैग्नीशियम कितने हैं, ऑक्सीजन कितने हैं, इसे नोट कर लिया। देख सकते हैं आप कि लेफ्ट हैंड साइड में मैग्नीशियम की संख्या एक है, राइट हैंड साइड में भी मैग्नीशियम एक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जबकि राइट हैंड साइड में अगेन फिर जब लेफ्ट हैंड साइड में ऑक्सीजन टू है तो राइट हैंड साइड में भी ऑक्सीजन एक है, तो ऑक्सीजन अनबैलेंस दिख रहा है। तो इसे सबसे पहले हमें बैलेंस करना होगा, क्योंकि number of atom magnesium one है, इधर उधर भी वन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ऑक्सीजन का जो नंबर ऑफ एटम है वो इधर दो है, राइट साइड में वन है, तो ये एक प्रॉब्लम है। इस प्रॉब्लम को हम लोग दूर कैसे करेंगे, तो इस इसको हम लोग कैसे बैलेंस करेंगे, बैलेंस करने का क्या तरीका है उसे हम सीखेंगे। सबसे पहले कि एक मैं आपको बैलेंस chemical equation समझा देता हूं, जिससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि हमें करना क्या है, करना क्या है, कैसे बैलेंस करना है। तो मैं एक इक्वेशन लिखने जा रहा हूं, ध्यान रखना है कि जो chemical equation मैं यहाँ लिख रहा हूँ वो सारे CBSE सिलेबस से रिलेटेड है, इसे आप नोट भी कर सकते हैं। ये मैं जो एग्जाम्पल दे रहा हूँ वो सारे CBSE से रिलेटेड एग्जाम्पल है, जिसे आप देखते भी जाए और वो कहीं ना कहीं आपको यूज होगा एग्जाम में। तो मैं एक इक्वेशन लिखने जा रहा हूँ, उस chemical equation को आप ध्यान से देखिएगा। chemical reactions को, chemical equation को हम लोग chemical reactions के नाम से भी जानते हैं, ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो ये जो इक्वेशन है, इस इक्वेशंस को लिखने जा रहा हूं। जिंक, ये जिंक है Z N plus S two S O four, जिसे हम लोग सल्फ्यूरिक एसिड के नाम से बोलते हैं, वैसे इसको हाइड्रोजन सल्फेट भी बोलते हैं। Arrow zinc sulphate plus hydrogen. अब देखिए मैंने एक chemical equation लिखा, skeletal chemical equation. अब इसका जांच करना है कि ये बैलेंस है कि नहीं। यहां पर जिंक है, प्लस का साइन है, मतलब जिंक हाइड्रोजन सल्फेट से यानी सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्शन करने जा रहा है, और एरो जो डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन को बताता है, और ये बता रहा है कि प्रोडक्ट जिंक सल्फेट बना और हाइड्रोजन बना है। तो ये रिएक्टेंट्स, ये product, again left hand side ये रिएक्टेंट से हो गया और ये प्रोडक्ट। तो रिएक्टेंट साइड्स में जो भी एलिमेंट्स है, जितने भी एलिमेंट्स है और प्रोडक्ट साइड में जितने भी एलिमेंट है उसको काउंट कर लेते हैं। बहुत आसान है। इसमें क्या क्या है, एक तो ये जिंक है तो मैंने जिंक लिख दिया। अगेन ये हाइड्रोजन है तो हमने हाइड्रोजन लिख लिया। चाहे तो सल्फेट का पूरा फॉर्मूला को एक साथ लिख सकते हैं कंबाइंड रूप से, या सल्फर को और ऑक्सीजन को अलग अलग भी लिख सकते हैं। तो आपकी सुविधा के लिए मैंने सल्फेट एक साथ लिख लिया। अब हमारे पास कोई भी एलिमेंट बचा नहीं है, क्योंकि मैंने सल्फेट ले लिया हूं, जिंक ले लिया हूं, हाइड्रोजन ले लिया हूं, सल्फेट में ही ऑक्सीजन आ गया। ठीक है, इन सारे एलिमेंट को अब मैं एक टेबुलेटेड फॉर्म में रिप्रेजेंट करने जा रहा हूं, टेबल बना करके। ये देखिए टेबल, इस टेबल में मैंने एलिमेंट्स को लिख दिया, जो भी एलिमेंट होंगे, जो भी कंपाउंड होंगे, और इधर एल एच एस और इधर इस साइड आर एच एस में रहने वाले एलिमेंट से कंपाउंड्स। अब मैंने ये जितने भी एलिमेंट है तीन तरह के थे, हमने तीन टेबल बना दिया, तीन बॉक्स बना दिया। अब एलिमेंट्स जो रिएक्टेंट साइड में है उसे मैंने रिप्रेजेंट कर दिया, जिंक, हाइड्रोजन, सल्फेट्स। ठीक है, आसानी से ये रिप्रेजेंट कर दिया। अब हमें देखना है कि लेफ्ट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड साइड जो है, लेफ्ट हैंड साइड के ये जो रो है, कॉलम है, इस कॉलम में जितने भी एलिमेंट्स है, कंपाउंड है, उसे रिप्रेजेंट कर लेना है। तो जिंक है, यहाँ जिंक की संख्या कितनी है? एक। राइट हैंड साइड में जिंक एक, हाइड्रोजन दो, इस साइड भी राइट हैंड साइड में दो देख रहे हैं। सल्फेट पूरा एक कंपाउंड ले लिया हूं मैं, तो एक है और इधर एक है। तो इस प्रकार से ये देखने में ये समझ में आ रहा है कि ये जो रिएक्शन मैंने लिखा है लिखा है इस reactions को बैलेंस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये ऑलरेडी बैलेंस रिएक्शन है, इसे हमें कुछ नहीं करना है। तो इसे मैंने कैसे जज किया, इस टेबल बना करके, एलिमेंट्स लिख करके, लेफ्ट हैंड साइड में जो भी एलिमेंट्स हैं उनके नंबर लिख के, राइट हैंड साइड में जो भी एलिमेंट थे उसके नंबर लिख करके, और इसे मैंने चेक कर लिया कि ये ऑलरेडी बैलेंस रिएक्शन है, इसे मुझे बैलेंस करने की ज़रूरत नहीं है। तो आसानी से हम केमिकल इक्वेशंस जो भी लिखा रहे उसे बैलेंस करने के लिए मैं टेबल बनाऊंगा और टेबल बना करके उसे मैं बैलेंस करने का प्रयास करूंगा। चूँकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, इसे मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कैसे हम केमिकल इक्वेशंस को आसान तरीका से बैलेंस कर सकते हैं और कौन सा ऐसे मेथड है जो क्लास टेन C B S E specially में पूछे जाते हैं बैलेंस करने के, कौन कौन सा मेथड से रिएक्शन बैलेंस हो सकता है केमिस्ट्री, और कौन सा तरीका है जो हमें टेंथ में पढ़ना है, उसे मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। तो कैसी लगी हमारी ये टॉपिक? अगर अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें जो नए जुड़े हैं, और जो पहले से ही जुड़े हुए हैं हमसे वो लाइक करें, शेयर करें, और जो नए जुड़े हुए स्टूडेंट हैं, गाइज हैं, उनको सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन दबाना है। बेल आइकन को दबाने से नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेगा। Thank you.